दोस्तों ये है एक्टिवा और इसमें जो है इंडिकेटर काम नहीं कर रहा है। तो देखिए आप, मैं आपके सामने इसको, ये देखिए हॉर्न काम कर रहा है और इंडिकेटर इसका काम नहीं कर रहा है। ये देखिए किसी किसी भी साइड काम नहीं कर रहा है। मैं स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ। और कभी-कभी जो है ये, ये देखिए अभी ये काम करने लगा और वो भी राइट साइड का काम कर रहा है। और लेफ़्ट का अगर मैं करूँगा तो ये देखिए लेफ़्ट में काम नहीं करेगा ये, और राइट में भी कभी-कभी पकड़ लेगा। ये देखिए अभी पकड़ लिया इसने। तो ऐसा है कहीं से ये जो है लूज़ है या उस टर्मिनल पर टच नहीं कर रहा है। तो ये देखिए अभी काम करने लगा। ये देखिए कई बार करने पर जो है ये इसको पकड़ लेता है। तो अब जो है आज मैं आपको जो वीडियो में इसी के बारे में बताऊंगा। अगर switch अपना ख़राब है तो switch को नया लगाने की जगह पहले इसको जो है हम इसको सही करेंगे, इसका टर्मिनल साफ़ करेंगे और इसमें देखते हैं जुगाड़ से अगर कुछ काम बन जाता है तो इसी को ठीक करेंगे, नहीं तो फिर हम नया switch इसमें लगाएंगे। तो वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो को पूरी देखें, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मैं हूं pradeep goswami, आप देख रहे हैं मेरा चैनल pradeep basic gyan। तो चलिए दोस्तों इसको कैसे खोलते हैं वो मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों हमको ये दोनों हमको स्क्रू खोलने होंगे। ये स्क्रू खोलने के बाद में ये जो है इसका ढक्कन बाहर निकल आएगा, कवर, और फिर हम जो है आगे हम खोलते जाएंगे और आपको बताते जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसी तरीके से दोस्तों हम दूसरा साइड मिरर जो है उसको भी हम ऐसे ही निकाल लेंगे। हम्म। तो देखिए दोस्तों आपको साइड मिरर एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। इसी तरीके से हमने लेफ़्ट साइड का भी निकाला, वो भी हमने एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, और राइट साइड का भी हमको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, जिससे कि हमारा ये साइड मिरर बाहर निकल आएगा। अब हम ये कवर बाहर निकालेंगे। एक ये स्क्रू है दोस्तों, इसे हमें निकालना है। इसी तरीके से दोस्तों हमको ये स्क्रू भी निकालने होंगे। एक ये है और दोस्तों एक ये है। तो आपने देखा कि हमने ये ऊपर के दोनों निकाल दिए और ये नीचे दोनों लगे हुए हैं, ये दोनों हमने निकाल दिए, और एक जो है हमने फ्रंट से निकाला था सामने से, ये वाला।
अब हमारा ये कवर बाहर निकल जाएगा, तब हम इंडिकेटर पर हम काम कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों किस तरह से ये बाहर निकलेगा। ये देखिए, ये हमारा हेडलाइट का कवर बाहर निकल आया है। अब हमारे पास में ये इंडिकेटर हो गए दोनों, एक ये लेफ़्ट और एक ये राइट। अब हमको क्या करना है दोस्तों, वोल्टेज चेक करना है, दोनों में वोल्टेज आते हैं या नहीं। और सबसे पहले तो हमको इसका switch चेक करना है, क्योंकि ये switch से ही जो है हमें लग रहा है कि switch जो है इसका लूज़ है या वो टर्मिनल पर सही तरह से कांटेक्ट नहीं कर पा रहा है, जिससे कि हमारे इंडिकेटर जो है काम नहीं कर रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम switch पर काम करते हैं। अब देखिए दोस्तों, हमको इंडिकेटर का switch निकालना है जो कि यहाँ पर है, और इसे निकालने के लिए सबसे पहले ये कवर हमें बाहर निकालना होगा। तो इसे हम कवर को बाहर निकाल देते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, ये कवर बाहर निकल गया। अब यहाँ पे जो है हमारा switch है। सबसे पहले ये जैक हम बाहर निकाल देते हैं जिसमें ये वायर लगे हुए हैं। तो जैक बाहर निकालने के लिए हमको ये देखिए इस तरह से ये सॉकेट ऐसे लॉक दबाना है और ये इस तरह से ये बाहर निकल आएगा। अब ये हमारा जैक जो है ये बाहर निकल आया है। अब ये जो है switch को हमें निकालना है। switch को निकालने के लिए ये देखिए ये दो लॉक लगे हुए हैं, एक ये इस साइड लगा हुआ है लॉक और एक यहाँ पे लगा हुआ है। तो हमको ये लॉक इस तरह से दबाना है और इसको बाहर की तरफ धक्का मारना है इस तरीके से, और इसी तरीके से यहाँ पे भी ये लॉक दबाएंगे और switch को धक्का मारेंगे। अब ये हमारा switch जो है बाहर निकल गया है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा switch जो है ये ऐसे बाहर निकल आएगा। तो दोस्तों हमने इंडिकेटर का switch निकाल दिया है। अब इंडिकेटर का switch निकालने के बाद में हमको सबसे पहले ये कंफर्म कर लेना है कि हमारा यहाँ तक पावर आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर यहाँ पे हमारा पावर आ रहा है तो हम कंफर्म मानेंगे कि हमारा switch ख़राब है, और पावर नहीं आ रहा है तो फिर हमको वोल्टेज चेक करने पड़ेंगे कहाँ से वोल्टेज जो है नहीं पहुँच रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, ये हमने जो सॉकेट निकाला था switch switch वाला, तो हम चिमटी की मदद से इस तरीके से चेक करेंगे। ये हमारा पोल है और ये लेफ़्ट और राइट के टर्मिनल हैं, तो इनको हम आपस में शॉर्ट करके देखेंगे क्योंकि switch का भी वही काम होता है। तो एक ये जो इसको हमने पकड़ा और इस पे टच करेंगे। देखिए दोस्तों हमारा इंडिकेटर ये काम कर रहा है, ये है राइट साइड का। अब हमें इस पोल को दूसरे लेफ़्ट साइड के टर्मिनल पे लगाएंगे हम।
हमारा लेफ़्ट साइड वाला काम कर रहा है। तो इससे हमको ये कंफर्म हो गया कि हमारा यहाँ तक पावर आ रहा है। अब हमारी जो कमी है switch में है, अब हमको या तो नया switch डालना है या उसी को रिपेयर करना है। दोस्तों, हमें एक चीज़ का ध्यान देना है कि यदि हमारे इंडिकेटर, चारों इंडिकेटर में से कोई भी बल्ब अगर ख़राब होगा तो हमारा जो फ्लैशर है या ब्लिंकर है वो काम नहीं करेगा। जैसे कि मैंने ये एक निकाल दिया है, ये मैंने सॉकेट एक निकाल दिया है, तो अब हमारा लेफ़्ट साइड का जो है बल्ब जो है इंडिकेटर का वो ब्लिंक नहीं करेगा। तो देखिए दोस्तों, जैसे हमने एक सॉकेट निकाल दिया है, अब हमारा जैसे मान लिया कि हमने एक हमारा बल्ब ख़राब है, अगर उस पर लोड पूरा नहीं पड़ेगा फ्लैशर के ऊपर या ब्लिंकर के ऊपर, तो हमारा ब्लिंकर जो है काम नहीं करेगा। एक ही बार ब्लिंक होके वो वहाँ दिखाओ पीछे, तो इस तरीके से जो है दिखाओ इंडिकेटर पे, तो ये लगातार इंडिकेटर हमारा फ्लैश हो रहा है, ये ब्लिंक नहीं करेगा।
जलता ही रहेगा।
तो बराबर ये लाइट जलती रहेगी इंडिकेटर की। तो इसीलिए अगर कभी ऐसा होता है कि हम इसको शॉर्ट करके देख रहे हैं और हमारा जो जो ब्लिंकर है वो काम नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि हमारा कोई एक बल्ब ख़राब है। तो इस चीज़ का हमको ध्यान देना है। अब दोस्तों, हमने यहाँ तक कंफर्म कर लिया है कि ये हमारा सॉकेट सही, ये यहाँ तक पावर आ रहा है। अब हमें switch जो है नया लाना है या उसी को रिपेयर करना है। तो चलिए दोस्तों, पहले हम उसी switch को रिपेयर करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा switch जो है ये थोड़ा टाइट चल रहा है, सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। और अब इसको जो है हम खोलते हैं और अगर सही हो जाता है तो इसी को सही करते हैं, नहीं तो फिर हमको इसकी जगह नया switch हमको लगाना होगा। तो अब देखिए दोस्तों, switch को हम इस तरीके से खोलेंगे। तो ये कुछ लॉक लगे हुए हैं इसमें, ये देखिए दोस्तों कुछ लॉक लगे हुए हैं। तो ये लॉक हमको इस तरीके से निकालना है, यहाँ पर है और ये यहाँ पर है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा switch जो है खुल गया है। ये देखिए दोस्तों, switch के अंदर इस तरीके का मैकेनिज़्म है और ये सामान इसमें निकला है। अब हमको इसी switch को सही करना है। तो देखिए दोस्तों, ये हमने switch को खोला है। अब switch के अंदर जो है इन टर्मिनल को हमको साफ़ करना है। देखिए आप, ये मैंने साफ़ किया है, तो इन टर्मिनल को हमको तीनों को साफ़ करना है और साथ में ये टर्मिनल जो है ये नीचे इस switch पर टच होते हैं, तो हमको ये भी साफ़ करना है। ये देखिए आप, ये जो जहाँ मैं आपको साफ़ करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे हमें साफ़ करना है। ये साफ़ करने के बाद में इसको हमको पेट्रोल से साफ़ करना है। इसके बाद में हमें इसके इस पे जो है ग्रीसिंग करनी है, जिससे कि ये स्मूथ चलने लगे। और सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, इसमें हमको क्या ख़राब मिला है, ये देखिए आप, ये टूट गया है।
और ये कहाँ लगा था दोस्तों, ये देखिए ये ऐसे लगा होता है और ये जो है यहाँ पर इस तरह से लगा होता है, यूँ इस तरीके से यहाँ लगता है, ये यहाँ लगेगा तो हमारा जो ये जो switch है ये हमारा इस तरीके से, ये देखिए आप बीच में इस तरह से लगता है और इसके बल से ही जो है ये पूरा इस तरह से मूवमेंट करता है, ये इसके सहारे से। अब ये हमारा टूट चुका है इसलिए हमारा जो है switch काम नहीं कर रहा था। अब इसके लिए हमको कुछ जुगाड़ से इसमें आज हम इस पे काम करेंगे, तो वो मैं आपको बताता जाऊंगा मैंने क्या किया। सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि हमको इसमें साफ़ करना है टर्मिनल ऊपर से भी, और ये यहाँ नीचे से जो टर्मिनल के पॉइंट इस पर टच हो रहे हैं उस पर भी साफ़ करना है। इसको पेट्रोल से साफ़ करेंगे, फिर ग्रीसिंग करेंगे, इसके बाद में हमको ये इसकी जगह कुछ जुगाड़ से काम करेंगे। तो चलिए दोस्तों बने रहिए साथ में। तो देखिए दोस्तों, इसको साफ़, ये नीचे वाला साफ़ करने के लिए हमको ये प्लास्टिक का ये निकालना होगा। तो इसको निकालने के लिए ये हम ऐसे निकालेंगे और हम इसको ऐसे निकालेंगे दोस्तों। देखिए आप, ये देखिए ये जो है निकल आया। तो ये टर्मिनल जो है इसको भी हमें साफ़ करना होगा। इसको साफ़ करने के लिए दोस्तों थोड़ा सा पेट्रोल हम इसमें डालेंगे और इसके बाद में इस ब्रश का इस्तेमाल करेंगे। जिससे कि टर्मिनल जो है अच्छी तरीके से काम करने लगे। और इसमें से जो भी धूल गंदगी जो है वो सब यहाँ से निकल जाए। देखिए दोस्तों, ये प्लास्टिक का है और ये हमारा टूटा हुआ है, ये यहाँ पे लगता है। तो अब ये तो हम सही नहीं कर पाएंगे, इसके लिए एक जुगाड़ का काम करते हैं कि एक ये मैंने कील ली है, कील को हम इसमें गर्म करेंगे और इसके बाद में यहाँ पे हम छेद करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसमें हम गर्म करके फिर इसको हम छेद करेंगे इस तरीके से, और इस तरीके से इसमें जो है हम आर पार छेद कर देंगे। ये देखिए दोस्तों ऐसे। तो जिससे क्या होगा दोस्तों, ये दोनों पल्लों में मैं छेद करके फिर ये कील को ऐसे लगा दूंगा और जो कील के सहारे से फिर ये हमारा जो switch है ये हमारा काम करने लगेगा।
कर फिर।
देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे जो है छेद कर दिया है और साथ में जो ऊपर से जो ये हमारा कवर लगेगा उसमें भी हमने यहाँ पे छेद कर दिया है। अब हम इसमें यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीस लगाएंगे जिससे ये हमारा सॉफ्ट चलने लगे। तो इसके लिए हम ये ग्रीस का इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा सा ग्रीस लगाएंगे दोस्तों। तो ध्यान ये रहे कि हमको इन टर्मिनल पे जो है इनमें नहीं लगाना है ग्रीस को, और इस तरीके से लगाएंगे और इसके बाद में इसके अंदर थोड़ा सा लगा देंगे क्योंकि इसमें स्प्रिंग और ये जो छर्रा है ये दोनों इसमें काम करेगा और साथ में इसमें भी स्प्रिंग काम करेगी, तो इसमें भी हमको थोड़ी सी लगानी होगी। तो ये हमने किस तरीके से निकाला था, ये जो टर्मिनल है ये पॉइंट जो है ये नीचे टच होता है, तो हमने इसको ऐसे निकाला था। अब हम इसके, इसको जो है फिट करेंगे। तो इस तरह से लगा के बाद में इसमें ये छर्रा बिठा देंगे यहाँ पे। यहाँ पे हल्का सा ग्रीस लगाने से ये मूवेबल पार्ट है, इसमें जो है स्मूथनेस बनी रहेगी और ये हमारा जो है काफ़ी टाइम तक चलेगा। इस तरीके से हम इसमें लगा देंगे।
देखिए दोस्तों, इसको switch को पहले हम यहीं नीचे लगा के देख लेते हैं। जब ये काम करेगा तब हम जो है इसको यहाँ पे कस देंगे। देखिए दोस्तों, ये वही switch है जिसको हमने सही किया है। अब हम इसको बाहर ही चेक करेंगे और ये देखिए दोस्तों, ये काम करने लगा है अभी। और इसी तरीके से ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल सही हो गया है। तो थोड़ी सी मेहनत करने पर हम switch को सही कर सकते हैं और इसका सिद्धांत मैंने आपको बता दिया किस तरीके से ये काम करता है। तो अब दोस्तों, आपके साथ में कभी भी अगर इस तरह से हो, आपको switch अगर सही करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो ये सौ रुपये तक का आ जाएगा नया, आप उसको लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, इसको लगाने के लिए हमको क्या करना होगा, ये दोनों साइड में लॉक लगे होते हैं, तो ये हमको सीधा यहाँ से इस तरीके से इसमें अंदर ऐसे करना है और ऐसे धक्का मार देना है। तो ये जो लॉक है ये दोनों साइड से इस तरह से इसको पकड़ लेंगे और ये लॉक लग जाएगा। हमको कुछ नहीं करना है, खाली इसको प्रेस करके अंदर कर देना है। तो देखिए दोस्तों, हम कैसे करते हैं इसको। देखिए दोस्तों, ये हमारा फिट हो चुका है। अब हमको इसके कनेक्शन करने हैं, तो पीछे से जो है अब ये हम जैक लगा देंगे। ये है देखिए दो, दोस्तों, ये जैक है, ये जैक है और जिस तरीके से हमने निकाला था सेम उसी तरीके से इसको लगाएंगे और इसमें भी लॉक अपने आप ही लग जाएगा। खाली हमको इसमें जो है इसको प्रेस करना है और ये खांचे को पकड़ के अपने आप ही लॉक लग जाएगा। ये देखिए दोनों साइड से लॉक लग चुका है। अब जो है इसका कवर है, ये कवर हम लगा देते हैं और देखिए दोस्तों, ये कवर भी लग गया है, जिससे कि हमारा धूल मिट्टी इसमें ना लगे। देखिए दोस्तों, चेक करते हैं इसको। ये देखिए, ये काम करने लगा है। ये देखिए दोस्तों, बहुत बढ़िया अच्छी तरीके से काम कर रहा है। अब आपको दोस्तों तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो कृपया मेरी वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। चैनल पे यदि आप नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन का घंटा ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आपको सही समय पर मिलती रहेगी। चलते हैं दोस्तों, धन्यवाद।